जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Avatar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण। आज के वीडियो में बात करेंगे राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य। ये टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस टॉपिक पर 25 क्वेश्चन कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और वही प्रश्न कवर करेंगे जो एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की शानदार क्लास के साथ। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? भारत के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान के साथ अगर बात करते हैं तो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है और कहाँ पर ये साथियों उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है, स्थित कहाँ पर है? ये उत्तराखंड में स्थित है। इस पॉइंट को भी आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। अगला ऑप्शन है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? अभी मैंने आपसे चर्चा की थी कि जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है या सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है। किस राज्य में स्थित है? तो ये साथियों उत्तराखंड राज्य में स्थित है। Option number C right answer है। ठीक है, यूके यानी उत्तराखंड राज्य में स्थित है जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान और भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है। साथियों सभी लोग वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगला ऑप्शन है भारत में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यानों की अगर बात करते हैं साथियों तो सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश में सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान है। लगभग यहाँ पर 11 राष्ट्रीय उद्यान है, अपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, तो सभी लोग वीडियो को भी शेयर करेंगे। भारत में सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्य है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वन्यजीव अभ्यारण्य सर्वाधिक कहाँ पर स्थित है? सभी लोग कमेंट करेंगे तो इसका राइट आंसर देंगे सभी लोग। वन्यजीव अभ्यारण्य की अगर बात करें मित्रों तो सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर हो जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी अंडमान और निकोबार में। ठीक है, अंडमान और निकोबार में सर्वाधिक वन्यजीव अभ्यारण्य है, आपने याद रखना है। भारत में टाइगर स्टेट के नाम से किस राज्य को जाना जाता है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार इस प्रश्न को एग्जाम में पूछा गया तो सभी लोग स्टार बना के इसको नोट करेंगे। टाइगर स्टेट की अगर बात करें तो टाइगर स्टेट के नाम से किसको जाना जाता है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या फिर पश्चिम बंगाल। ठीक है, टाइगर स्टेट राइट आंसर हो जाएगा इसका Madhya Pradesh. Option number B right answer है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, लगभग यहाँ पर 11 राष्ट्रीय उद्यान है, इस पॉइंट को भी आप नोट करेंगे। ठीक है, और इसको टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है। भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? सभी लोग वीडियो को एक बार शेयर कर देंगे। भारत में सब भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में है? कर्नाटक, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या फिर पश्चिम बंगाल। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश में भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। इस पॉइंट को भी आपने बहुत अच्छे से रखना है क्योंकि इस यहाँ से प्रश्न कई बार पूछे गए हैं। ठीक है, सभी लोग इसको स्टार बना के नोट करेंगे।
भारत का कौन सा नेशनल पार्क ओलिबिल ओलिव रिडल्ट टर्नल के लिए प्रसिद्ध है? भारत का कौन सा national park olive ridley turtle के लिए प्रसिद्ध है? Keoladeo national park, Bhitarkanika national park, Nagarjuna Sagar national park या फिर कीबुल लामजाओ नेशनल पार्क। सही आंसर जाता है इसका option number B, Bhitarkanika national park. ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध है? ओलिव रिडल्ट टर्नल के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगला ऑप्शन है कश्मीरी महामृग के लिए प्रसिद्ध है। कश्मीरी महामृग के लिए प्रसिद्ध है Dachigam national park, Nagarhole national park, Nagarjuna Sagar national park, Keibul Lamjao national park. तो कश्मीरी महामृग के लिए कौन सा पार्क प्रसिद्ध हो जाता है? राइट आंसर करेंगे इसका सभी लोग। सही आंसर है option number A, Dachigam national park, ये कश्मीरी मृग के लिए प्रसिद्ध है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला ऑप्शन है निम्नलिखित में से किस नेशनल पार्क को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है? ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। पक्षियों का स्वर्ग किस नेशनल पार्क को कहा जाता है? पक्षियों का स्वर्ग, राइट आंसर हो जाता है इसका option number D, Keoladeo national park. ठीक है, केवलादेव नेशनल पार्क को पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, वीडियो को सभी लोग शेयर करेंगे। केवलादेव नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? Keoladeo national park, Keoladeo national park किस राज्य में स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान राज्य में केवलादेव नेशनल पार्क स्थित है। आपने इस पॉइंट को बहुत अच्छे से याद रखना है। यहाँ की राजधानी की बात करें तो जयपुर यहाँ की राजधानी है। ठीक है, जयपुर को पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला ऑप्शन है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क। ठीक है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क कौन सा हो जाता है? सभी लोग कमेंट करेंगे। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, राइट आंसर है इसका option number B, Keibul Lamjao national park. विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है, अपनी याद रखना है। अगला ऑप्शन है एक सींग वाला गैंडा के लिए कौन सा नेशनल पार्क प्रसिद्ध है? एक सींग वाला गैंडा के लिए कौन सा नेशनल पार्क प्रसिद्ध है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, नागार्जुन सागर राष्ट्रीय उद्यान। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, यहाँ पर क्या पाया जाता है? यहाँ पर एक सींग वाला जो है मित्रों गैंडा यहाँ पर पाया जाता है और इसी के लिए आपका काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान प्रसिद्ध है। लाख बहासी पंछी विहार कहाँ स्थित है? लाख बहासी पंछी विहार कहाँ स्थित है? ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको स्टार बना के नोट करिएगा। लाख बहासी पक्षी विहार की अगर बात करें तो ये कहाँ पर स्थित हो जाता है? सही आंसर है कन्नौज में। ठीक है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कन्नौज में स्थित है।
सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? सुरहाताल, ठीक है, सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? रायबरेली, प्रतापगढ़, कन्नौज, बलिया। तो सुरहागढ़ पक्षी विहार की बात करें तो ये बलिया में स्थित है। साथियों कहाँ पर? ये बलिया में स्थित है, आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए, बलिया। क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है option number D, Ballia. Bhimrao Ambedkar पक्षी विहार कहाँ स्थित है? भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? रायबरेली, बरेली, प्रतापगढ़, कन्नौज या फिर दरभंगा? सभी लोग कमेंट करेंगे। भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? सही आंसर जाता है इसका प्रतापगढ़ में, ठीक है, प्रतापगढ़ में भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार स्थित है, आपने याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। अगला ऑप्शन है नामदफा बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? नामदफा, नामदफा बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? सभी लोग कमेंट करेंगे जल्दी से। सही आंसर जाता है इसका ऑप्शन नंबर ए, अरुणाचल प्रदेश में नामदफा बाघ रिजर्व स्थित है, आपने याद रखना है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके एग्जाम के लिए। विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व कौन सा है? विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व कौन सा है? काजीरंगा बाघ रिजर्व, पेंच बाघ रिजर्व, नामदफा बाघ रिजर्व, पीलीभीत बाघ रिजर्व। विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व कौन सा है? क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नामदफा बाघ रिजर्व, ठीक है, नामदफा बाघ रिजर्व विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर अवस्थित बाघ रिजर्व है। इस पॉइंट को आपने याद रखना है, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित, विश्व का सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित बाघ रिजर्व कौन सा जाता है, तो उसका नाम है नामदफा बाघ रिजर्व, ठीक है, विश्व की सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा बाघ रिजर्व कौन सा है? ठीक है, छोटे की अगर बात करें तो साथियों छोटा बाघ रिजर्व क्षेत्रफल की दृष्टि से छोटा बाघ रिजर्व कौन सा हो जाता है? सही आंसर देंगे सभी लोग। राइट आंसर है पेंच बाघ रिजर्व, ठीक है, पेंच बाघ रिजर्व क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा सबसे छोटा बाघ रिजर्व है, आपने याद रखना है। अगला ऑप्शन है बांदीपुर बाघ रिजर्व किस राज्य में है? बांदीपुर बाघ रिजर्व किस राज्य में है? सभी लोग कमेंट करेंगे, बांदीपुर बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 19 है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। कहाँ पर स्थित है साथियों? ये कर्नाटक में स्थित है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कर्नाटक में स्थित है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं उसके लिए पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सभी लोग वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब करें। रणथंभौर बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? रणथंभौर बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर 20 है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान में। रणथंभौर की अगर बात करें साथियों तो कहाँ पर स्थित है? ये राजस्थान राज्य में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, बाधवगढ़ बाज बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? बांधवगढ़ बाघ रिजर्व, ठीक है, तो बांधवगढ़ बाघ रिजर्व की अगर साथियों बात कर दें तो राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और राजस्थान कहाँ पर स्थित है, सभी लोग कमेंट करेंगे। राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश में। ठीक है साथियों, मध्य प्रदेश में बांधवगढ़ बाघ रिजर्व स्थित है, आपने याद रखना है। राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी। पन्ना बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो पन्ना की अगर बात करें मित्रों तो पन्ना बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? पन्ना राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक या फिर राजस्थान। यहाँ पर डबल ऑप्शन हुआ है राजस्थान का, इसको काट के कुछ और कर लीजिए, यूपी कर लीजिए, ठीक है, यहाँ पर यूपी। तो पन्ना बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? पन्ना बाघ रिजर्व की अगर बात करें तो कहाँ पर ये मध्य प्रदेश में स्थित है। Option number B right answer है। कहाँ पर साथियों? मध्य प्रदेश। दुधवा बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? दुधवा बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? दुधवा बाघ रिजर्व की बात करें तो कहाँ पर ये उत्तर प्रदेश में स्थित स्थित है। Option number C right answer है, दुधवा बाघ रिजर्व उत्तर प्रदेश में। सतकोसिया बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? सतकोसिया, सतकोसिया बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? सभी लोग कमेंट करेंगे, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या फिर उड़ीसा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उड़ीसा में। ठीक है, सतकोसिया बाघ रिजर्व जो है साथियों ये कहाँ पर स्थित है? ये आपका उड़ीसा के अंदर स्थित है, आपने याद रखना है। स्टार बना लीजिएगा सभी लोग। अगला ऑप्शन है पीलीभीत बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों, सभी लोग वीडियो को एक बार शेयर करेंगे। और आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न है, पीलीभीत बाघ रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो पीलीभीत बाघ रिजर्व की बात करें तो साथियों कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में स्थित है। राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 25 का ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो ये थे साथियों आपके 25 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। और मिलेंगे अगली फिर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।